यहां पे हमें दिया गया है कि सुधीर 2000 रुपे उधार देता है 10% per year के रेट से प्रसांथ जो है वो 2000 रुपे उधार देता है यहां पे 10% half yearly के रेट से तो हमें यहां पे एक साल के बाद जो वो दोनों interest पे करेंगे उनका difference find out करना है तो देखें मैंने इसको इस तरह से राइट कर लेए यहां पे जो सुधीर है उसका राइट कर लिया principle 2000 rate 10% per year time दिया हुआ है one year ठीक है ना और प्रसांथ का principle 2000 rate 10% half yearly और time है one year तो क्या कर लेते हैं यहां पे amount निकाल लेते हैं ठीक है ना उसके बाद compound interest find out करेंगे तो यह आ जाएगा यहां पे principle ठीक है ना 2000 multiply one plus rate upon me hundred तो rate कितना यहां पे 10 है upon me hundred time कितना है one है ठीक है ना तो यह आ जाएगा 2000 चैनल जाएगा 1000 गुणा के 110-100 फिए कन एक बार लिखेंगे तो यहां पे दो zero से दो zero cancel out हो जाएंगे तो यह बन जाएगा कितना यहां पे 1121 थीक रथीक है और इस करते हैं आपको पताई है principle into यहां जाएगा one plus रेट का half कर देते हैं और time का कर देते हैं double तो यहां जाएक फ्रिंसेपल कितना अहांपे 2000 गुणा के एक जमाखे rate कितना है यह 10 है 10 divided by 2 क्योंकि यहांध का half करना upon में hundred और टू मल्टिप्लाई और यहां पर टाइम कितना है यह है वन ठीक है ना तो चलिए मैं राइट कर देता हूं इसको तो दो हजार गुणा के यह हो जाएगा दो पंजे दस तो कितना आगे एक जमा के पांच बटे सो पावर आगी दो ठीक है आगे क्या करना है हमें इसका चर्ने करेंगे तो यह हमारे पास आगा दिफरेंस फाइंड आउट करना है तो डिफरेंस निकाल लेंगे कहाँ तो यह आगएगा प्गाचरोपे, चीके ना